bajrang punia, इनका नाम आप लोगों ने सुना होगा। हमारे देश के पहलवान है एक, और अभी भी चर्चा में इसलिए बने हुए हैं क्योंकि आप देख रहे हैं कि दिल्ली में जो धरना प्रदर्शन हो रहा है, जो आप देख रहे हैं कि बीजेपी के एमपी हैं, सांसद हैं लोकसभा बृजभूषण शरण सिंह, इनके खिलाफ पहलवानों ने शोषण का आरोप लगाया है और भी तमाम आरोप लगाए हैं। तो आज हम लोग bajrang punia के बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेंगे और इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। इन्हें आप लोग स्क्रीन पर भी देख रहे हैं और ये आप देखिए इनकी पत्नी है और आप देखेंगे इनका परिवार है, माता पिता, और इनका संबंध आप देखेंगे हरियाणा से है और अधिकतर आपके पहलवान हरियाणा से ही निकल के आते हैं। ये आप देखिए हमारा प्यारा भारत दिखाई दे रहा है आप लोगों को, और इसमें आप देखेंगे अगर राज हरियाणा देखना है तो यह है हरियाणा। चंडीगढ़ इसकी राजधानी है हरियाणा की। क्या है? चंडीगढ़ इसकी राजधानी है और इसे 1 नवंबर 1966 में राज्य बनाया गया था। यहाँ विधानसभा में आप देखेंगे कि कितनी सीटें हैं, 90 सीटें हैं। राज्यसभा में 5 सीटें हैं, लोकसभा में 10 सीटें हैं। चवालीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर में आपका हरियाणा फैला हुआ है। bajrang punia का जन्म 26 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को हरियाणा के झज्जर गांव, गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम बलवान, बलवान सिंह पुनिया। इनके पिताजी भी एक पेशेवर पहलवान हैं और इनकी माता का नाम ओम प्यारी और इनके भाई का नाम हर-, हरिंदर पुनिया। और बजरंग को कुश्ती विरासत में मिली, मिली है। यानी कि अब आप देखिए पिताजी कुश्ती कर रहे थे तो बेटा भी कुश्ती कर रहा है। और इनके परिवार की आर्थिक स्थिति कमजोर थी और बजरंग के सपने पूरे करने के लिए इनके पिताजी बहुत से त्याग किए पिताजी ने, और वे बस का किराया बचाकर साइकिल से अपने काम का पूर-, काम पूरा करते थे। और बजरंग की प्रारंभिक शिक्षा गांव में ही पूरी हुई है। और आप देखेंगे 7 साल की उम्र में कुश्ती शुरू की और उन्हें उनके पिता द्वारा बहुत सहयोग मिला, जिसके बाद बजरंग ने महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी से अपना ग्रेजुएशन पूरा किया है। और bajrang punia ने भारतीय रेलवे में टिकट चेकर टीटीई का काम भी किया है। और एक बात आप लोगों को बता दूं, देखिए आप सभी जानते हैं कि जो मध्यम परिवार के बच्चे हैं, जो गरीब परिवार के बच्चे हैं, वही आजकल आप देख रहे हैं कि अपना कर्तव्य दिखा पा रहे हैं। क्योंकि आप देखिए जो बड़े लोग हैं उनके बच्चों को क्या करना है मेहनत करके, उन्हें तो आप देखते हैं कि वैसे भी सब कुछ बना बनाया मिल जाता है। और आप देखिए बेहतर कर्तव्य भी यही वर्ग के लोग दिखा पा रहे हैं जो मध्यम है और गरीब है।
bajrang punia की शादी की बात करें तो पिछले आप देखेंगे कि 25 नवंबर 2020 को संगीता फोगाट के साथ उन्होंने शादी की और लॉकडाउन की वजह से 21 बारातियों के साथ भी अपनी दुल्हन लेने पहुंचे थे और पूरी रस्म और रिवाज के साथ इनकी शादी हुई। bajrang punia आप सभी जानते हैं कि हिंदू धर्म से हैं, जाट समुदाय से ताल्लुक रखते हैं और भारतीय हैं, क्योंकि जब भी आप देखें किसी व्यक्ति की बात होती है तो हमारे देश में उसका धर्म, उसकी जाति पहले देखी जाती है। अगर हम लोग इनके कैरियर की बात करें तो 2013 में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप नई दिल्ली में भारत में भारत में सेमीफाइनल मुकाबले में बजरंग ने उत्तर कोरिया के होंग रयोंग हक से तीन एक से हराकर पुरुषों की फ्रीस्टाइल 60 किलोग्राम वर्ग में कांस्य पदक इन्होंने जीता था। फिर आप देखें राउंड ऑफ 16 में उन्होंने जापान के सोगो मैदा का सामना करते हुए उन्हें तीन एक से हराया था और क्वार्टर फाइनल में उनके प्रतिद्वंदी ईरान के मुराद हसन थे, जिन्होंने जिन्हें उन्होंने तीन एक से हराकर सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई किया था। फिर आप देखें 2013 में विश्व कुश्ती चैंपियनशिप, तो हंगरी के बुडापेस्ट में बजरंग ने पुरुषों की फ्रीस्टाइल 60 किलोग्राम वर्ग में रेपेचेज राउंड के माध्यम से कांस्य पदक बाउट के लिए क्वालिफाई करते हुए कांस्य पदक जीता था। वहां उनकी मुलाकात मुलाकात मंगोलिया के एन एन खस खसे खानी न्याम ओचिन से हुई थी, उन्हें नौ एक नौ दो से हराया था। और बत्तीसवें राउंड में उनका सामना बुल्गारिया के व्लादी व्लादिमीर डबोव से हुआ था और जिन्होंने उन्हें सात जीरो से हराया था। बल्गेरियाई पहलवान के अंतिम मुकाबले के लिए क्वालिफाई करने के बाद बजरंग ने जापान के सोगो मैदा का सामना किया और वॉक ओवर अर्जित किया और उनका अगला प्रतिद्वंदी रोमानिया का इवान गाइडिया था और रोमानिया पर दस तीन की जीत के साथ बजरंग ने कांस्य पदक के मुकाबले में एक स्थान अर्जित किया था पहला। फिर आप देखिए 2014 में राष्ट्रमंडल खेल होते हैं। स्कॉटलैंड की ग्लासगो में उन्होंने कनाडा के डेविड टेम्पले से एक चार से हारने के बाद पुरुषों की फ्री स्टाइल इकसठ किलोग्राम वर्ग में रजत पदक जीता था, तो ये भी याद रखिएगा। और फिर आप देखिए 2014 की एशियाई खेलों की बात कर लीजिए, दक्षिण कोरिया की इंचियोन में उन्होंने ईरान के मसूद इस्माइलपुर जोवारी से एक तीन से हारने के बाद पुरुषों की फ्री स्टाइल इकसठ किलोग्राम वर्ग में रजत पदक जीता था। तो ये आप लोग देख सकते हैं और भी, ठीक है। 2014 की एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में कजाकिस्तान के अस्ताना में हुई थी। बजरंग ने पुरुषों की फ्री स्टाइल इकसठ किलोग्राम वर्ग में ईरान के मसूद इस्माइलपुर से जीरो चार से हारकर रजत पदक इन्हें मिला था इन्होंने।
और आप देखेंगे 2015 में विश्व कुश्ती चैंपियनशिप होता है और अपने साथी नरसिंह यादव के विपरीत बजरंग लॉस वेगास में टूर्नामेंट में पदक नहीं जीत पाए थे, पांचवें स्थान पर ये रहे थे। फिर आप देखते हैं कि क्या हुआ एशियन कुश्ती चैंपियनशिप 2017 2017 में उन्होंने दिल्ली में आयोजित एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक यानी कि गोल्ड मेडल जीता था। फिर आप देखें 2015 में प्रो रेसलिंग लीग में इन्होंने बजरंग ने नई दिल्ली में आयोजित नीलामी में जेएसडब्ल्यू के स्वामित्व वाली बेंगलोर फ्रेंचाइजी का दूसरा अधिग्रहण था। पहलवान को उनतीस लाख पाँच, उनतीस दशमलव पाँच लाख रुपए की राशि में चुना गया था। फिर आप देखेंगे कि प्रो रेसलिंग लीग 10 दिसंबर से 27 दिसंबर तक छह शहरों में आयोजित होने वाली थी उस समय। 2018 की राष्ट्रमंडल खेल तो गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में उन्होंने पुरुषों की फ्री स्टाइल पैंसठ किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता था, गोल्ड मेडल। उन्होंने तकनीकी श्रेष्ठता से वेल्स की केन चारिक को हराकर स्वर्ण पदक अपने नाम किया था। 2018 की एशियाई खेल की बात करें तो उन्नीस अगस्त को उन्होंने पुरुष की फ्री स्टाइल पैंसठ किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता था। उन्होंने जापानी पहलवान तका तानी दाइची को ग्यारह आठ से हराकर पहले दौर के स्कोर में छह छह पर लॉक हो गया था। फिर आप देखेंगे 2018 की विश्व कुश्ती चैंपियनशिप, इसमें आप देखिए बजरंग ने 2019 की विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक जीता था और रजत पदक के बाद उन्होंने पैंसठ किलोग्राम वर्ग में विश्व नंबर एक का दावा भी किया था। 2019 का विश्व कुश्ती चैंपियनशिप, बजरंग ने विश्व चैंपियनशिप में दूसरी बार कांस्य पदक जीता, जिससे आप देखिए भारत ने पैंसठ किलोग्राम फ्री स्टाइल कुश्ती स्पर्धा में टोक्यो 2020 ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया था। फिर आप देखें 2020 में रोम रैंकिंग रैंकिंग सीरीज, तो 18 जनवरी को बजरंग ने रैंकिंग श्रृंखला में पैंसठ किलो फ्री स्टाइल वर्ग में फाइनल में जॉर्डन ओलिवर को 4-3 से हरा हराया था, 4-3 से। फिर आप देखें 2021 में उन्होंने रोम इटली में आयोजित मैट, मेटोपेलिकॉन रैंकिंग सीरीज में 2021 में पैंसठ किलोग्राम स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था, गोल्ड गोल्ड मेडल जीता था। ये आप देखिए इनके कुछ जो रिकॉर्ड रहे हैं, उपलब्धियां रही हैं, उनके बारे में बात की। bajrang punia को कई पुरस्कार भी मिले हैं इनके काम के लिए। तो आप देखिए कुश्ती पहलवान bajrang punia को साल 2015 में, कब? साल 2015 में सरकार की तरफ से अर्जुन अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया। किससे? अर्जुन अवार्ड से। यह अर्जुन अवार्ड कब शुरू हुआ था? 1961 में हुआ था, ये भी याद रखिएगा। bajrang punia को साल 2019 में सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मान नवाजा गया और ये पद्मश्री आप देखते हैं कि उन्नीस सौ चौवन से शुरू हुआ था। साल 2019 में आप देखेंगे 29 अगस्त को bajrang punia को राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया था, राजीव गांधी खेल रत्न। अब आप देखते हैं कि ध्यानचंद क्या कर दिया गया? ध्यानचंद खेल रत्न कर दिया गया, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न कर दिया गया। इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में, ठीक है, याद रखिएगा, इसका नाम बदल दिया गया। bajrang punia को साल 2013 में डेव स्चोल्स स्टोल्ज मेमोरियल टूर्नामेंट में सिल्वर पुरस्कार और साल 2015 में डेव स्चोल्ज मेमोरियल टूर्नामेंट में फिर से सिल्वर का पुरस्कार इन्हें प्राप्त हुआ था। तो ये भी आप देखेंगे। तो एक आप लोग शॉर्ट बायोग्राफी कह सकते हैं bajrang punia की है, ठीक है। और किसी के बारे में बात करनी हो तो आप लोग उसका नाम बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे।